And welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे ALOK INDUSTRIES के बारे में। सो गाइस, ALOK INDUSTRIES के बारे में आज बात होगी और बिल्कुल यहाँ पर ALOK INDUSTRIES एक बेहतरीन स्टॉक साबित हो सकता है। बिल्कुल एक बड़ा टारगेट हमारा हमें यहाँ पर क्लियर दिखाई दे रहा है गाइस ALOK INDUSTRIES में। और बात करेंगे Bonus की। Bonus कंफर्म हुआ है, कैसे कंफर्म हुआ है वो देखेंगे। पाँच करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स यहाँ पर उठाए गए हैं वो हम देखेंगे। तो यहाँ पर इस वीडियो में ALOK INDUSTRIES को लेकर और Bonus को लेकर काफ़ी कुछ बातें होगी, तो वीडियो को एंड तक देखना गाइस। और गाइस अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं ALOK INDUSTRIES के ऊपर। तो गाइस बात करेंगे ALOK INDUSTRIES LTD के बारे में। ALOK INDUSTRIES LTD किस लेवल पे ट्रेड कर रहा है? तो गाइस स्टॉक ट्रेड कर रहा है यहाँ पर चौबीस रुपये अस्सी पैसे के लेवल पे। चौबीस रुपये अस्सी पैसे के लेवल पे स्टॉक कर रहा है ट्रेड। और कितना बड़ा है, कितनी बढ़त स्टॉक में आज देखने को मिली है, कहीं ना कहीं ज़ीरो पॉइंट बीस पैसे तक स्टॉक ऊपर की ओर बढ़ा। साथ ही ज़ीरो पॉइंट एटी वन परसेंट के हिसाब से स्टॉक में तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। स्टॉक में तेज़ी भले ही कम हो बट स्टॉक धीरे-धीरे यहाँ पर अपने टारगेट्स की ओर जा रहा है गाइस। और आने वाले टाइम में अगर ये ऐसे ही मोमेंटम बताते रहा, ऐसे ही मोमेंटम अगर इसमें रहा तो बिल्कुल ये स्टॉक तगड़े रिटर्न देगा ही देगा। सो गाइस मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इसके लेवल्स मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो चलते हैं ALOK INDUSTRIES के चार्ट के ऊपर। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो, फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे वन डे टाइम फ्रेम पर। डे वन टाइम फ्रेम पर हम बात करेंगे ALOK INDUSTRIES को लेकर और क्या लेवल्स हमें दिखाई दे रहे हैं वो हम इस वीडियो में देखेंगे। तो ALOK INDUSTRIES में अगर देखा जाए तो यहाँ पर रेजिस्टेंस शो कर रहा है स्टॉक और सपोर्ट शो कर रहा है। उसी के बेसिस पे स्टॉक में अपसाइड डाउन मोमेंटम दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से स्टॉक में बढ़त आई, फिर यहाँ से साइडवेज स्टॉक चला, फिर स्टॉक ने सपोर्ट लिया और फाइनली यहाँ पर इसने दिया एक ब्रेकआउट। और गाइस ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में टारगेट हमें क्लियर देखने को मिल रहे हैं। तो क्या टारगेट हो सकते हैं यहाँ से, तो हम देख लेते हैं। तो चौबीस रुपये पिचासी पैसे के लेवल के आसपास तो अभी ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पर किस लेवल से नीचे आया था, पैंतीस रुपये के आसपास के लेवल से स्टॉक नीचे की ओर आया था, जो कि है ये वाला लेवल। तो यहाँ पर ब्रेकआउट मिला है तो यहाँ पर ये जाने की कोशिश करेगा ही करेगा। और गाइस एक बात मैं यहाँ पर क्लियर कर दूँ कि ये ब्रेकआउट हम मान तो रहे हैं, बट इसे हम रिटेस्ट भी मान सकते हैं। क्यों? तो वो आपको समझेगा इस लेवल पे। तो यहाँ पर भी वही पैटर्न बन रहे थे, रिटेस्ट यहाँ पर रेजिस्टेंस मिला, सपोर्ट लिया, फिर रेजिस्टेंस मिला और फाइनली एक ब्रेकआउट मिला। तो इसी के बीच स्टॉक ट्रेड कर रहा था और फाइनली ब्रेकआउट के बाद स्टॉक में हाई लगाया, स्टॉक फिर नीचे आया और सपोर्ट लेके स्टॉक यहाँ से ऊपर जाने की तैयारी में है गाइस। तो यहाँ पर 35 से 36 रुपये तक स्टॉक इजीली ट्रेड करेगा, इजीली यहाँ तक जाएगा ही जाएगा। और आने वाले टाइम में इससे भी बड़े-बड़े यहाँ पर जो मोमेंटम्स है, इससे भी जो बड़े-बड़े लेवल्स है, वो भी यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। सो गाइस यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं यहाँ पर क्लियर कर देती है स्टॉक में कि स्टॉक बिल्कुल एक प्राइस एक्शन के हिसाब से काम अगर करता है तो बिल्कुल रिटर्न देगा ही देगा। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो यहाँ से भी स्टॉक में एक रिजेक्शन आया था, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर साइडवेज चला, फिर साइडवेज चला और यहाँ से एक सीधी एक बढ़त हमें देखने को मिलेगी तिरपन रुपये पैंतीस पैसे तक की, जो एक बड़ा टारगेट है और बड़ा टारगेट होगा ही होगा अचीव। और गाइस यहाँ पर ALOK INDUSTRIES में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बारह पॉइंट इकतीस हज़ार करोड़ का इसका मार्केट कैप है, जो इसे एक मिड कैप स्टॉक की कैटेगरी में लाके रखता है। ओपन हुआ था चौबीस रुपये सत्तर पैसे के प्राइस पे, स्टॉक ने हाई लगाया था पच्चीस रुपये दस पैसे का और लो लगाया था चौबीस रुपये पैंतालीस पैसे का। वही अगर देखेंगे फिफ्टी टू वीक्स का हाई पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का, जो हमारा टारगेट है फर्स्ट, सेकंड तिरपन रुपये का है जैसे मैंने बताया, और अठारह रुपये सत्तर पैसे का यहाँ पर लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। प्राइस परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो प्राइस परफॉर्मेंस में भी काफ़ी अपसाइड डाउन मोमेंटम है, ऊपर जाता है कभी नीचे आता है, फिर कभी ऊपर जाता है, तो ऐसे चल रहा है गाइस। और वही अगर देखोगे तो यहाँ पर पिछले एक महीने में पाँच करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर्स यहाँ पर उठाए बेचे गए हैं, तो वॉल्यूम्स भी तगड़े यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं हमें ALOK INDUSTRIES में। साथ ही अगर इसके कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़ों की बात करूँगे तो 82% जो लोग हैं वो बाय करने के लिए कह रहे हैं, यानी काफ़ी तगड़े बाइंग आंकड़े यहाँ पर दिखाई देंगे। 18% लोग सेल के लिए कह रहे हैं। तो गाइस यही नहीं, अब बात करते हैं Bonus की। तो यहाँ पर जो Bonus शेयर है वो है BSE Ltd, जिसमें यहाँ पर नौ सौ चौहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था। और आप देख सकते हो यहाँ पर ट्रेड करने वाला स्टॉक सीधा नीचे आया, तो यहाँ पर अठारह सौ से भी ज़्यादा की गिरावट थी। और यहाँ पर Bonus की अगर बात करूँ तो स्टॉक में यहाँ पर टू एच टू वन का Bonus यहाँ पर मिला है, यानी एक शेयर के बदले आपको यहाँ पर दो शेयर मिलेंगे, यानी दो शेयर अगर आपके पास हैं तो आपको उसके डबल शेयर आपको मिलेंगे, यानी वो शेयर यहाँ पर हो जाते हैं चार। तो कुछ इस तरीके से Bonus आपको मिलने वाला है। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो BSE के शेयर होल्डर्स में भी यहाँ पर काफ़ी बड़ी बाइंग आई थी। अमेरिकन यहाँ पर जो इन्वेस्टर्स है वेंगार्ड, उन्होंने बड़ी बाइंग की थी इस स्टॉक्स में भी। तो यहाँ पर ओवरऑल अगर देखा जाए तो बेहतरीन स्टॉक्स है दोनों ही, बिल्कुल आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.